आज मैं इस वीडियो में बात करने वाला हूं Singham Again के day seven box office collection and Bhool Bhulaiyaa 3 के day seven box office collection report के बारे में कि आखिरकार पिछले सात दिनों के आंकड़े के मुताबिक दोनों ही फिल्मों ने एज ए कंपेरेटिवली किसने कितना बिजनेस कर लिया है और आखिरकार किसकी कमाई सबसे ज्यादा हो चुकी है अभी तक और आखिरकार इंडिया और ओवरसीज मार्केट में किसका बिजनेस जो है बेहतरीन देखने को मिल रहा है। इन सारी चीजों को as a comparatively in depth and detail में एनालिसिस करेंगे। तो दोस्तों इस वीडियो को शुरू से अंत तक देखें। गाइस इन सारी चीजों को समझने के लिए सबसे पहले आप मेरे स्क्रीन पर रिपोर्ट देख सकते हैं, जहां पर Singham Again का पहले दिन का जो बिजनेस था एटलीस्ट 65 करोड़ रुपीस का वर्ल्ड वाइड बिजनेस था। फिर दूसरे दिन एज ए सैटरडे 60 करोड़ 20 लाख रुपए की कमाई करी और तीसरे दिन एज ए संडे के मौके पर भी इस फिल्म ने एटलीस्ट 55 करोड़ 80 लाख रुपए का बिजनेस किया। अगर हम डे फोर की बात करें अट्ठारह करोड़ रुपए का बिजनेस इंडिया का नेट कलेक्शन था और एज ए वर्किंग डे, और इंडिया ग्रॉस कलेक्शन एटलीस्ट 21 करोड़ 50 लाख रुपए का हुआ था, ओवरसीज कलेक्शन 7 करोड़ रुपए एंड वर्ल्ड वाइड बिजनेस की बात करें तो 28 करोड़ 50 लाख का आंकड़ा इस फिल्म कंप्लीट करी थी। वहीं अगर हम डे फाइव की बात करें तो एज ए ट्यूसडे इस फिल्म ने 14 करोड़ रुपए इंडिया का net collection, India gross collection 16 crore 75 lakh रुपए, ओवरसीज कलेक्शन 6 करोड़ रुपए एंड वर्ल्ड वाइड बिजनेस की बात करें तो 22 करोड़ 75 लाख का आंकड़ा इस दिन भी इस फिल्म ने कंप्लीट किया था। अगर डे सिक्स के आंकड़े देखे जाएं तो एटलीस्ट साढ़े दस करोड़ के आसपास बताए गए हैं, अभी तक रफ डाटा आ चुका है। इंडिया ग्रॉस बिजनेस 12 करोड़ रुपए के आसपास, ओवरसीज कलेक्शन 6 करोड़ 50 लाख रुपए, टोटल देखा जाए तो 18 करोड़ 50 लाख का आंकड़ा यहां पर भी देखने को मिल रहा है, जी हाँ, रफली डाटा के मुताबिक। वहीं बात करते हैं Day 7 को लेकर, तो जिस तरह के एडवांस बुकिंग ऑक्यूपेंसी रेट है, जिस तरह से लगातार लोग पब्लिक इस फिल्म को देखने के लिए सिनेमा घर की तरफ रुख कर रहे हैं, विजिट कर रहे हैं, उसके मुताबिक कम से कम 9 करोड़ का बिजनेस तो आ ही सकता है। और इंडिया ग्रॉस कलेक्शन 11 करोड़ रुपए, ओवरसीज कलेक्शन 6 करोड़ 20 लाख रुपए, टोटल बिजनेस की बात करें तो 17 करोड़ 20 लाख का आंकड़ा ये फिल्म कंप्लीट कर जाएगी। अब टोटल कमाई की बात करें तो इंडिया का नेट कलेक्शन एक सौ तिहत्तर करोड़ पच्चीस लाख रुपए, इंडिया ग्रॉस 207 करोड़ 25 लाख रुपए, ओवरसीज कलेक्शन 60 करोड़ 70 लाख रुपए एंड वर्ल्ड वाइड बिजनेस की बात करें तो दो सौ सड़सठ करोड़ पंचानवे लाख का आंकड़ा कंप्लीट हो जाएगा। अब बात करते हैं Bhool Bhulaiyaa 3 को लेकर, तो Bhool Bhulaiyaa 3 का अगर हम डे वाइज कलेक्शंस के आधार पर और बाकी कलेक्शंस के आधार पर देखा जाए तो डे वन पर Bhool Bhulaiyaa 3 का एटलीस्ट तकरीबन तिरपन करोड़ दस लाख का बिजनेस था, जी हाँ, डे वन पर। डे टू पर एज ए सैटरडे इस फिल्म ने तकरीबन तिरपन करोड़ नब्बे लाख कमाई कर ली थी और day three as a Sunday के मौके पर इस फिल्म ने इक्यावन करोड़ बीस लाख का बिजनेस कंप्लीट किया था। वहीं day four as a Monday के मौके पर उनतीस करोड़ पचास लाख का बिजनेस रहा, यानी कि डे फोर देखा जाए तो कहीं ना कहीं Singham Again से बेहतरीन कलेक्शन रहा इस फिल्म का, अगर इंडिया ओवरसीज मार्केट के कलेक्शंस को देखा जाए तो। और इंडिया का नेट कलेक्शन चौदह करोड़ रुपए, इंडिया ग्रॉस कलेक्शन सोलह करोड़ नब्बे लाख रुपए, ओवरसीज कलेक्शन चार करोड़ रुपए एंड वर्ल्ड वाइड बिजनेस बीस करोड़ नब्बे लाख रुपए। फिर डे फाइव पर देखा जाए तो Singham Again का कलेक्शन बेहतर रहा था, एटलीस्ट बाईस करोड़ का आंकड़ा कंप्लीट कर लिया था इस फिल्म ने। वहीं डे सिक्स की बात कर ली जाए तो इंडिया का नेट कलेक्शन दस करोड़ सत्तर लाख रुपए, जी हाँ, Bhool Bhulaiyaa 3 का, और इंडिया ग्रॉस बारह करोड़ रुपए, ओवरसीज कलेक्शन पांच करोड़ के आसपास, टोटल बिजनेस सत्रह करोड़ के आसपास बताया जा रहा है। यहाँ पर भी Singham Again का कलेक्शन बेहतरीन है, जी हाँ। वहीं Day 7 की बात करें तो एज ए थर्सडे आठ करोड़ रुपए इंडिया का net collection, India gross at least दस करोड़ रुपए, ओवरसीज कलेक्शन साढ़े चार करोड़ रुपए एंड वर्ल्ड वाइड बिजनेस साढ़े चौदह करोड़ रुपए।
अब टोटल बिजनेस की बात कर ली जाए तो एक सौ छप्पन करोड़ सत्तर लाख रुपए India net collection, India gross collection एक सौ सतासी करोड़ साठ लाख रुपए, ओवरसीज कलेक्शन साढ़े बावन करोड़ रुपए एंड वर्ल्ड वाइड बिजनेस दो सौ चालीस करोड़ दस लाख का आंकड़ा ये फिल्म कंप्लीट कर सकती है, इसकी संभावनाएं जताई जा रही है। यानी कि डे सेवन पर भी कलेक्शन जो है singham again का बेहतरीन आ सकता है। Bhool Bhulaiyaa 3 का एटलीस्ट चौदह करोड़ पचास लाख से ज्यादा का कलेक्शन नहीं होगा, इतना जो है ट्रेड एक्सपर्ट का मानना है। वैसे दोस्तों देखा जाए तो दोनों के ही बजट अलग-अलग हैं, दोनों के ही एक्सपेक्ट अलग-अलग हैं। कलेक्शंस के मामले में भले ही singham again आगे है, लेकिन Bhool Bhulaiyaa 3 का बजट कम था, डेढ़ सौ करोड़ में ही बन गई थी, तो एटलीस्ट ब्लॉकबस्टर हो ही चुकी है। हिट का वर्डिक्ट मिल चुका है, ब्लॉकबस्टर भी बन जाएगी। लेकिन singham again के लिए अभी ब्लॉकबस्टर तक पहुंचने में वक्त लगेगा। इस हफ्ते तक इस फिल्म को कलेक्शन जो है शायद जाके ये फिल्म साढ़े तीन सौ करोड़ का आंकड़ा पार करे। वैसे दोस्तों आपको क्या लगता है singham again, Bhool Bhulaiyaa 3 दोनों में ही किसका कलेक्शन लाइफ टाइम कलेक्शन के मामले में ज्यादा रहेगा? इस पर आपकी क्या ओपिनियन और थॉट्स हैं जरूर शेयर कीजिए। मिलता है अगली रिपोर्ट में जो कि होगा आपके लिए काफी खास।